Hello my dear students, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आया है। 4 फरवरी को जो एग्जामिनेशन होना है या फिर एग्जामिनेशन कैंसिल हो जाएगा, इसका अभी समीक्षा के बाद इसका निर्णय लिया जाएगा। ये सब आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन अपडेट आई थी, तो इसके बारे में हमें लगा कि आपको बताना चाहिए। एक दो दिनों के अंदर अंदर इसके बारे में और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आने हैं और आपको पता चल जाएगा एक दो दिनों के अंदर ही कि ये जो 3,17,000 बच्चे जो बैठे हैं अभी 4 तारीख को भी जो पेपर देने को बैठेंगे, क्या हम लोगों को एग्जामिनेशन देने जाना चाहिए या ये आंदोलन जारी रखनी चाहिए। एक बात बताता हूं, बहुत बार ऐसा केसेस होता है कि हम लोग एग्जामिनेशन देने के लिए अगर अपीयर नहीं होते हैं तो हमारा जो एडमिट कार्ड जो री इशू होना था, जो एग्जामिनेशन कैंसिल हो चुका है, उसका वो एग्जामिनेशन नहीं कंडक्ट कराया जाएगा हम अगर वहां पर एग्जामिनेशन देने नहीं जाएंगे तो। बात समझ में आई कि नहीं आई? दोबारा बोलता हूं, अगर आप अपीयर नहीं होंगे एग्जामिनेशन में तो कई बार ऐसा होता है कि जो बच्चा अपीयर हुआ था ना एग्जाम डेट वाले दिन और उनका एग्जाम कैंसिल हो चुका है, उन्हीं का एडमिट कार्ड री इशू किया जाएगा और उन्हीं बच्चों का एग्जामिनेशन दोबारा से रिकंडक्ट करवाया जाएगा। उम्मीद करता हूं ये बात आपको समझ में आ रही होगी। तो मेरे ख्याल से अब क्या करना है क्या नहीं करना है, समीक्षा का रिपोर्ट अभी एक दो दिन में आ जाएगा। और फिर ये जो हमारा बच्चे बेचारे 2:45 को जो 28 तारीख को जो एग्जामिनेशन हुआ था, ये 2:45 का समय था 28 जनवरी को, और उससे पहले ही ये जो जानी थी पेपर इस समय आउट होनी थी, उससे पहले ही पेपर आउट हो चुका। तो इस वजह से हमारी ये पूरी आंदोलन की प्रक्रिया जारी है। हम लोग आपके साथ खड़े हैं, उम्मीद करता हूं आप लोग भी बहुत ज्यादा सहयोग करेंगे। बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।